हमारे पास कुछ प्रश्न आए हुए हैं घंटा पूजन से संबंधित। कहा गया है कि भाई पूजन में घंटा या घंटी क्यों बजाते हैं और घंटा बजाने का उद्देश्य क्या है, प्रयोजन मतलब घंटा क्यों बजाया जाता है, इससे क्या लाभ आदि होते हैं, तथा पूजन करते समय किस किस उपचार के समय पर घंटा वादन करना चाहिए, कब कब घंटा बजाने का शास्त्रों में विधान किया गया है। देखिए कि जब भी हम जो है पूजन करते हैं तो घंटा या घंटी को बजाते हैं। घंटा शब्द भी स्त्रीलिंग है और हिंदी में घंटी कहते हैं, वो भी स्त्रीलिंग है। घंटा इसमें टाप हुआ है इसलिए स्त्रीलिंग है। तो घंटा कहाँ कहाँ बजाई जाती है, ऐसा प्रयोग होना चाहिए। तो देखिए घंटा का मुख बजाने का उद्देश्य क्या है, घंटा घंटी क्यों बजाई जाती है पूजन में? तो आगमार्थं तु देवानाम गमनार्थं तु रक्षसाम घंटानादम प्रकुर्वीत पश्चात घंटाम प्रपूजयेत। नित्य नैमित्तिक कर्म समुच्चय में पूजन विधान में ये दिया गया है श्लोक। इसका अर्थ है आगमार्थं तु देवानाम, देवताओं के आगमन के लिए, और गमनार्थं तु रक्षसाम, और राक्षसों के जो है गमन के लिए, राक्षसों को भगाने के लिए घंटा नादम प्रकुर्वीत, घंटा नाद करना चाहिए। पश्चात घंटाम प्रपूजयेत, इसके बाद घंटा को पूजित करे, घंटा का पूजन करे। तो घंटा पूजन से पहले ही घंटा को बजाए ताकि राक्षस लोग वहां कोई आवारा तत्व हो वो वहां से चला जाए और देवताओं का आगमन हो जाए। ऐसा श्रवण किया है महापुरुषों से कि घंटा वादन करने से राक्षस लोग भाग जाते हैं और घंटा की ध्वनि को जब सुनते हैं तो देवता लोग वहां दौड़ करके चले आते हैं। ये घंटा का महत्व है। घंटा का पूजन और घंटा का स्थापन पूजन में बाईं ओर होना चाहिए। घंटा का स्थापन भी पूजन में अपनी बाईं ओर, बाएं हाथ की तरफ, और घंटा का वादन भी अपने बाएं हाथ से। लेकिन घंटा का जो पूजन है वो दाएं हाथ से करना चाहिए। घंटा का पूजन दाएं हाथ में करना चाहिए। और गरुड़ घंटी इत्यादि जो है घंटी है जिसमें गरुड़ जी महाराज विराजमान हैं, तो उनका मुख सदा देवता के अभिमुख रखना चाहिए। विष्णु भगवान की तरफ या शिव जी की तरफ, जिस देवता का आप पूजन कर रहे हैं उधर ही उनका मुख होना चाहिए, बाईं ओर स्थापित करें, ऐसा शास्त्रों में उल्लेख है। उत्तोल्य दृष्टि पर्यंतम घंटाम वाम दिशि स्थिताम वादयन वाम हस्तेन दक्ष हस्तेन चार्चयेत। देखिए गौतमीय ग्रंथ में घंटाम वाम दिशि स्थिताम, बाएं दिशा में बाईं तरफ घंटा का स्थापन करना चाहिए। वादयन वाम हस्तेन, बाएं हाथ से ही घंटा का वादन होना चाहिए। दक्ष हस्तेन चार्चयेत, और पूजन तो दाएं हाथ से ही करना चाहिए। तो पूजन में घंटा कहां कहां बजाना चाहिए, कब कब किस किस उपचार का समर्पण करते हुए जो है घंटा वादन का विधान शास्त्रों में है, तो ये श्री कालिका पुराण में इसका विधान बताया गया है कि घंटा वादन कब कब करें। स्नाने धूपे तथा दीपे नैवेद्ये भूषणे तथा घंटानादम प्रकुर्वीत तथा नीराजने च। नीराजन में भी करना चाहिए। स्नाने माने देवता के स्नान कराने में, अभिषेक में, धूपदान में, धूप देने में, और दीपे नैवेद्य भूषणे तथा दीपदान में, नैवेद्य में और देवता को आभूषण समर्पित करते समय भी घंटा वादन होना आवश्यक है। और नीराजने तथा, और नीराजन करने पर भी, यानी आरती करें तब भी घंटा आदि जो भी वाद्य यंत्र हैं उनका वादन होना चाहिए। अब कहा जाता है कि देखें कि हर जगह किसी का भी पूजन करें तो घंटी को बजाते हैं, गरुड़ घंटी या घंटा जो बजाई जाती है, क्यों घंटे को ही क्यों बजाते हैं? तो घंटा बजाने का उद्देश्य बताया और घंटा बजाने का जो है महत्व बताया। घंटा क्यों बजाया जाता है ये बतला रहे हैं कि घंटा भवेदशक्तस्य, घंटा भवेदशक्तस्य सर्ववाद्यमयी यतः। अशक्तस्य लिखा हुआ है कि देवताओं के समग्र विभिन्न प्रकार के वाद्य यंत्रों का वादन होना चाहिए, नीराजन आदि के समय पर, धूपदान नैवेद्य आदि के समय पर। तो अशक्त व्यक्ति यानी कि हर व्यक्ति के पास इतने वाद्य यंत्र नहीं है और इतने लोग भी नहीं है, बजाने वाले भी नहीं है, इसलिए किस प्रकार इसकी पूर्ति की जाए। तो शास्त्रों ने निर्देश किया हुआ है कि ये जो घंटा है वो सर्ववाद्यमयी है, समस्त वाद्य इसमें है। घंटा के वादन से समस्त वाद्यों के वादन की पूर्ति हो जाती है, ऐसा तिथ्यादि तत्व ग्रंथ में कहा गया है। देखें कि घंटा भवेत असक्तस्य सर्ववाद्यमयी यतः, वो जो घंटा है वो समस्त वाद्यमयी है, इसलिए उसके वादन से ही समस्त वाद्य यंत्रों के वादन का फल उस व्यक्ति को प्राप्त हो जाता है। इसलिए पूजन आदि में जहां जहां शास्त्रों ने निर्दिष्ट किया है तत्तत् स्थल पर घंटा वादन अवश्य ही करना चाहिए। हर हर महादेव।